जय हिंद। का हालचाल है हो छउआ लोगिन? बाबू, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप अगर khortha पेपर लिए हैं पेपर टू में तो आप jssc cgl जैसे एग्जाम में नब्बे प्लस कैसे कर सकते हैं। इसके लिए आपके अंदर थोड़ा हम जोशो भी भरते हैं बाबू। और jssc cgl में अगर आप पेपर टू में khortha पेपर लिए हैं तो नब्बे प्लस करना आसान है, बस आपकी रणनीति सटीक होनी चाहिए। बाबू, मुकाम मेहनत की देन होती है, किसी की किस्मत बदनसीब नहीं होती। मुकाम मेहनत की देन होती है, किसी की किस्मत बदनसीब नहीं होती। और इतिहास रचने वाले मेरे दोस्त, इतिहास रचने वाले को रोटी भी नसीब नहीं होती। तो बाबू, आप jssc cgl khortha syllabus को आपने कवर कर लिया होगा। और अगर कोई भी क्षेत्रीय भाषा और जनजातीय भाषा के बाद अगर आप हिंदी में दिमाग लगा रहे हैं तो बाबू हम आपको बता दें, बहुत ऐसा कॉल आता है हिंदिया लें सर कि खोरठवा लें या नागपुरिया लें। बाबू, अगर आप झारखंड से आपका संबंध है तो आप अपना क्षेत्रीय भाषा ही लेंगे, क्योंकि क्षेत्रीय भाषा के तुलना में हिंदिया में कम नंबर उठेगा। और जितना लोग बाहरी लोग आएगा, जैसे यूपी वाला फॉर्म भरेगा, बिहार वाला फॉर्म भरेगा, सब डालेगा हिंदिया, क्या कि उन लोग को क्षेत्रीय भाषा जनजातीय भाषा समझ आएगा नहीं। और जब जनजातीय भाषा और क्षेत्रीय भाषा उन लोग को समझ आएगा नहीं तो हिंदिया में सब डालेगा, तो इस प्रकार से हिंदिया में कंपटीशन और भी बढ़ेगा। समझ रहे हैं ना, हिंदिया में कंपटीशन और भी बढ़ेगा। और जितना नंबर आप क्षेत्रीय व जनजातीय भाषा में उठा सकते हैं उतना आप हिंदिया में नहीं उठा सकते हैं। तो हम लोग कंपटीशन में क्यों पढ़ने जाएं, जब हम लोग के पास ऑप्शन है तो हम लोग कंपटीशन में क्यों पढ़ने जाएं। और ध्यान रहे कि पेपर टू को आपको एकदम मजबूत कर लेना है, क्योंकि पेपर टू और पेपर थ्री में झारखंड जीके ही है जो आपको रिजल्ट दिला सकता है बाबू, आपके सपने को साकार कर सकता है। तो खोरठवा को पढ़ेंगे किस प्रकार से, इस चीज को आप पहले समझिए। बाबू, आपने देखा होगा सिलेबस कि इसमें आपको गद्य भी पढ़ने हैं, पद भी पढ़ने हैं, नाटक भी पढ़ने हैं, साहित्य के अन्य विधाएं के अंतर्गत भी कुछ चीजें पढ़ने हैं, आपको व्याकरण भी पढ़ने हैं। मतलब अगर jssc cgl khortha syllabus को कंप्लीट करते हैं तो ये पांच भाग आपको पढ़ने होंगे। पांच भाग पढ़ने से पहले मान लिया जाए आप छाहिर पढ़ रहे हैं बाबू, तो छाहिर के दसों कहानियां पढ़ने से पहले इंपॉर्टेंट ये हो जाता है, कहानी आप एकाध दो छोड़ दें तो भी चलेगा, हालांकि छोड़ना नहीं है, लेकिन मान लिया जाए आपसे नहीं हो पा रहा है कहानी, तो जरूरी ये होगा कि उसके लिखवैया कौन है और किताब कहाँ से प्रकाशन हुआ है, किताब में जो आपन बात के लिखवैया कौन है, प्रस्तावना के लिखवैया कौन है, ये सारे चीजों पे आपको मुख्य रूप से ध्यान देना है। कहने का मतलब ये है बाबू कि jssc cgl में आपको पद भाग के अंतर्गत छाहिर पढ़ना है, सोंध माटी पढ़ना है, खोरठा निबंध पढ़ना है। छाहिर में आपकी 10 कहानियां पढ़नी है, सोंध माटी में भी आपकी 10 कहानियां पढ़नी है बाबू, खोरठा निबंध में आपको 12 निबंध पढ़ना है। ये सारे चीजें तो आपको पढ़नी ही है, लेकिन इसके अपेक्षा ज्यादा रिवीजन आपको किताब परिचय के बारे में करना है। और किताब परिचय के बारे में आपको ज्यादा रिवीजन करने के बाद ये किताबा के लिखवैया के हैं उसके बारे में आपको ज्यादा बाबू रिवीजन करना है। इन दो पॉइंटों पे आप ध्यान रखिएगा कि कोई भी किताब के जो लेखक परिचय है उसको आप खखोर के पढ़िएगा, एक बार नहीं 17 बार पढ़िएगा, क्योंकि क्वेश्चनवा यहीं से ज्यादा फंसेगा। इस प्रकार से पूछ देगा कि बताओ हो भैया छाहिर किताब के लिखवैया के हथिन, या तो छाहिर किताब के लिखवैया या तो रचवैया के हथिन, चितरंजन महतो चित्रा जी। बताओ हो बाबू चितरंजन महतो चित्रा जी के जन्म ठाव की है, जन्म बच्छर की है, बाबू चितरंजन महतो चित्रा के माए के नाम की है, बापे के नाम की है। ये सारे प्रश्न जो है बाबू वो आपके एग्जाम में बनते हैं और डायरेक्ट आपके एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे। किताब पढ़ने से पहले किताब परिचय को आप बढ़िया से पढ़ लेंगे, उसके बाद आप लेखक परिचय को, या तो आपका कविता वाला किताब है तो कवि परिचय को बढ़िया से पढ़ लेंगे। ये सारी चीजों को पढ़ने के बाद समय तो मिल ही रहा है काफी दिनों से, उसके बाद आप सारे अध्याय को पढ़ेंगे, ठीक है। हालांकि एक बार हम आपका सिलेबस डिस्कस कर देते हैं। गद्य पा-, गद्य भाग में आपको 3 किताबें पढ़नी है बाबू, छाहिर जिसके लिखवैया चितरंजन महतो चित्रा जी हैं, सोंध माटी आपके किताब पढ़ने हैं जिसमें 10 कहानी आपको पढ़नी है और दसों कहानी के जो लिखवैया हैं वो हैं विनोद कुमार। नेक्स्ट है आपका खोरठा निबंध। खोरठा निबंध डॉक्टर बी एन ओहदार जी के द्वारा लिखा गया है और चितरंजन महतो चित्रा जी के बारे में आज हम आपको इसका जीवनी भी बताएंगे। कहने का मतलब यहाँ ये है कि छाहिर किताब का लेखक परिचय भी आज हम आपको बताएंगे और ये किताब परिचय भी हम आपको बताएंगे। ये सीरीज हम आपके लिए चला रहे हैं ताकि आप अपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स प्राप्त कर पाएं। पद भाग में बात करें तो आखिरी गीत पढ़ना है आपको जिसके लिखवैया श्रीनिवास पानुरी जी हैं, खोरठा के भीष्म पितामह, खोरठा के बाबू भीष्म पितामह जिन्हें कहा जाता है। नेक्स्ट है दामोदरे कोराएं, इनके जो लिखवैया हैं वो शिवनाथ परमानिक मानिक जी हैं। नेक्स्ट है खोरठा काठे पायदे खंडी जिसके लिखवैया हैं डॉक्टर ए के झा जी।
एक मौनी फूल जिसके लिखवैया हैं डॉक्टर संतोष कुमार महतो, सॉरी संतोष कुमार महतो, सिर्फ संतोष कुमार महतो एक टीचर थे। नाटक की बात करते हैं हम लोग बाबू, तो आपके सिलेबसवा के अनुसार चार गो नाटक पढ़े के हो भैया। चार गो नाटक पढ़े के, ओकरा में पहिलका नाटक पढ़े का अजगर, दूसरका हो उद्भासल कर्ण, तीसरका हो चाभी काठी और चौथका हो डाह। बाबू एकरा में तोरा जे अजगर के लिखवैया हकथिन उनकर नाम है के विश्वनाथ दसौंधी राज। एकरा बारे में खखोर के तोरा पढ़ना है कि विश्वनाथ दसौंधी राज के जन्म बछर की है, मरण बछर की है, एकर माए के नाम की है, बापे के नाम की है, किताबा कहाँ से प्रकाशन भेल हलै, एकर प्रकाशक के हलै, मने यही सब आपको बढ़िया से। इसीलिए आज हम एक बुक जो है आपका छाहिर किताब बाबू, ये छाहिर किताब का पूरा खंगार के लेकर के आए हैं, क्योंकि किताब का अध्याय पढ़ने से ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए ये हो जाता है कि किताबा का परिचय और वो किताबा के लिखवैया के बारे में पढ़ना। उद्भासल कर्ण के लिखवैया जो है बाबू वो श्रीनिवास पानुरी जी हैं, खोरठा के भीष्म पितामह। चाभी काठी के भी लिखवैया हैं श्रीनिवास पानुरी जी और डाह के लिखवैया हैं सुकुमार जी। खोरठा साहित्य के अन्य विधाएं के अंतर्गत आपको संस्मरण पढ़ने हैं, यात्रा वृत्तांत पढ़ने हैं, शब्द चित्र पढ़ने हैं और जीवनी पढ़े के हो भैया। नेक्स्ट हो व्याकरण में तोरा इतना टॉपिक पढ़े के हो, संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, वचन, काल, कारक, समास, उपसर्ग। ये आपका हुआ सिलेबस। अब हम लोग यहाँ देखते हैं छाहिर किताब के लेखक परिचय के बारे में और किताब परिचय के बारे में। चूंकि हम आपको इसी बात पे ध्यान आपका केंद्रित कर रहे हैं कि बाबू मान लिया जाए आंखिक गीत में 72 गो अध्याय पढ़ना है, तो 72 अगर आप ना भी पढ़ पाए तो कम से कम किताब परिचय, लेखक परिचय अर्थात कवि परिचय। आंखिक गीत जो है बाबू वो कविता संग्रह किताब है, इसलिए उसको हम लोग उसमें कविता, इसलिए उस, उसके लिखवैया को हम लोग कवि कहेंगे, अर्थात कवि परिचय, किताब परिचय, और आपको उसमें chhanika पढ़ लेना है। हम आपको बताएंगे कि कैसी रणनीति होनी चाहिए ताकि आप खोरठा JSSC CGL exam में 90 प्लस कर पाएं। आज हम पढ़ाने वाले हैं आपका छाहिर। छाहिर का हम आज आपको लेखक, छाहिर किताब जो है आपका कहानी संग्रह, जिसमें टोटल 10 कहानियां हैं। दसों कहानियां के लिखवैया जो है वो चितरंजन महतो चित्रा जी हैं। इसमें यही पूछेगा कि बताओ हो बाबू छाहिर किताब के लिखवैया के हथिन हो, तो चितरंजन महतो चित्रा जी। चितरंजन महतो चित्रा जी के बारे में पूछतो कि बाबू चितरंजन महतो चित्रा जी के साहित्यिक नाम की है कै, माने जब से वो लिखो लागल थी किताब वगैरह तो किताबा में अपन नामा की छपावे लागल थी। बाबू इनका नाम शुरू से ही थोड़े ना चितरंजन महतो चित्रा जी था। इनका ऐसे बाबू जनरल नाम क्या होता है, मान लिया जाए आपका नाम अभी अरुण कुमार है, अब हो सके आप बहुत बड़े आगे जाकर के राइटर बन जाएंगे तो आप अपना एक अलगे टाइटल हो सके दे देंगे।
जिस नाम से लोग जानेगा आपको। तो उसी प्रकार से बाबू जब ये साहित्य की रचना करने लगे तब इन्होंने अपना एक अलग नाम लिखा, चितरंजन महतो चित्रा। चित्रा ये बाद में ऐड किए और यही इनका उपनाम है। पूछेगा कि बताओ भैया चितरंजन महतो चित्रा जी के उपनाम की हकै, तो चित्रा उपनाम चित्रा। इनखर जन्म जो बच्छर है 1946 है, 6 जनवरी 1946 ईस्वी। बाबू कहें कहें किताब में लिखल रो है कि इनखर जे जन्म भले उ जितिया पर्व में भले। बाबू जितिया पर्व जनवरी में रहो है हो। बाबू आजकल उलूल जुलूल प्रकाशक हो गए हैं बाबू, किताब को प्रकाशन करते हैं और कुछ लिख देते हैं, तो जितिया पर्व ये गलत है आपका। लेकिन हाँ 1946 में इनका जन्म हुआ था, इनकी मृत्यु अभी नहीं हुई है, तो इनका मृत्यु मने मरण बच्छर नहीं खोजने लगिएगा। पूछते बाबू बताओ हो चितरंजन महतो चित्रा जी के माए के नाम की है कह बाबू, तो धनिया दे, देवी। और पिता के नाम, पिता के को थी बाबू खोरठा में बाप, मने बापे का नाम की है कह, तो बाबू घनेनाथ महतो। ये अगला क्वेश्चन पूछते बाबू कि एकर मंझला के भाई नाम की कह। मंझला भाई के नाम इसलिए इंपॉर्टेंट हो जा है काहे कि जब चितरंजन महतो चित्रा जी पढ़ो हलथिन तो एक ओकर पढ़ाई में बड़ा योगदान रहलै मंझला भाई के, इसलिए यहाँ तनी क्वेश्चनवा इंपॉर्टेंट हो जा है। अकर भौजाई भी हलथी बाबू इनकर भाभी जी, ये भी इनकर पढ़ावे में बड़ी योगदान दलथिन। संझला भाई के नाम है श्री गोपाल प्रसाद महतो, मंझला भाई के नाम श्री विजय राम महतो, और एकरे कन्याय है के बाबू कौशल्या देवी, अर्थात भले चितरंजन महतो चित्रा जी के भाभी कौशल्या देवी। संझला भाई के नाम है के बाबू श्री गोपाल प्रसाद महतो, इसलिए एकरा याद राखल पड़तो जब चितरंजन महतो चित्रा जी पढ़ोलथिन तखने अकरो जे भाई हले संझला भाई साथे साथे एके क्लासवा में पढ़ोलथिन। इनकर शादी भले बाबू 1967 ईस्वी में, और इनकर कन्याई के नाम है सावित्री देवी। बड़ी जिद्दी लेकिन सपोर्ट काम में जरूरे करो हलथिन। जन्म ठाव के बात करल जाए, इनकर जन्म कहाँ भेल हलै, अर्थात जन्म स्थान अकर की है कै, तो इनकर जन्म स्थान है के बाबू अगर गांव पूछता तो लारी, बड़की लारी है, पोस्ट भी वह है बड़की लारी, थाना है रामगढ़, और बाबू जिला है उस समय हजारीबाग। हजारीबाग से काट करके ही ना रामगढ़ बनाया गया है 2007 ईस्वी में। तो पहले हजारीबाग जिला था। जन्म आज थोड़े भेल है बाबू, जन्म 1946 ईस्वी में भेल है। उस समय जो जिलवा हलै वो हलै हजारीबाग, अभी पूछते तोरा तो जिलवा है रामगढ़। जन्म ठाव टोटल ई सब 10 गो भाई बहिन हलथिन, ओकरा में सबसे छोट कहबे तो चितरंजन महतो चित्रे जी हलथिन। सबसे छोट भाई बहिन में चितरंजन महतो चित्रा। 10 भाई बहिन में 6 गो बहिन और 4 गो भाई, और चारों भैया में सबका सबसे छोटका जे हलै वो हलै चितरंजन महतो चित्रा। चितरंजन महतो चित्रा बाबू जन्म एक गरीब परिवार के घर भेल है। हालांकि यहाँ जो चीज़ें हम आपको बता रहे हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं वही चीज़ें हम आपको यहाँ बता रहे हैं। अर्थात हमें कहानी बतानी होती चितरंजन महतो चित्रा जी के बारे में तो पूरी कहानी यहाँ हम पन्ना खोल करके रख देते कि ओकर जीवन में कते कते दुख भेल है, कखने शादी कैलथी, सदिया के पहले मने बाद अकाल पड़ गए, बाबू आर्थिक स्थिति ठीक ना होवे के कारण वो बघमारा अपन ससुररियो चल गए हलथिन। ये बड़ी लंबी एक कहानी हो जाएगी, लेकिन यहाँ इंपॉर्टेंट ये है, हम आपको कई बार बता चुके हैं कि चीज़ें हमें ये समझनी है कि एग्जाम में क्या आएगा उसी चीज़ को पढ़ेंगे। ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि आपको ये समझना होगा कि पढ़ने से पहले आपको ये समझना होगा कि क्या नहीं पढ़ना है, तो वो सारी चीज़ें आपको नहीं पढ़नी, क्योंकि आपके एग्जाम में वैसे प्रश्न पूछे नहीं जाएंगे कि वो अपन ससुरिया कब गेल हलथिन, ओकर ससुर कहाँ काम लगा दिलथिन। ये सब आपके लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं ये सारी चीज़ें हम आपको बता देते हैं। इनकी शिक्षा की बात की जाए तो बाबू 1960 में इन्होंने मैट्रिक लारी हाई स्कूल से पास किए और इसमें भैया और भाभी का इनका बहुत बड़ा योगदान रहा था। 1964 में ये बीए पास किए और इनका ऑनर्स था ज्योग्राफी का, भूगोल से इन्होंने बीए किए और रांची कॉलेज से किए। और 1966 ईस्वी में एमए से ये भूगोल की पढ़ाई अर्थात ज्योग्राफी से ये एमए ही किए। बाबू जितने भी आजकल के जो आपको साहित्यकार देख रहे हैं, चाहे वो बी एन ओहदार जी हो चाहे और भी हो, इनके मास्टर यही हैं, माने खोरठा के गुरु के महागुरु अगर कहबे तो चितरंजन महतो चित्रा जी हथिन। तो ये हो गए बाबू लेखक परिचय। कौन किताब के लेखक परिचय? छाहिर किताब के लेखक परिचय चितरंजन महतो चित्रा जी के बारे में तो पूरा समझ लें। आप तोरा समझे के जरूरत है कि जे किताबा लिखलथिन एकर प्रकाशक के हलै, मतलब कहाँ से ई किताब आल है, कौन पब्लिकेशन से ई किताबा आल है, एकरा एकर प्रकाशक के हलथिन और एकर प्रकाशन कहिया भेल हलै, कौन ईस्वी में ई किताबा के प्रकाशन भेल हलै। तो यह प्रकाशन और प्रकाशक के खोरठा में प्रकाशक के कजरा सिंधरा दान कहो हथिन बाबू, और प्रकाशन के इजरान बच्छर कहो हथिन। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पूछते बताओ हो बाबू छाहिर किताब के कजरा सिंधरा दान के कैले हलै, मतलब अकर प्रकाशक के हलै, तो खोरठा भाषा साहित्य संस्कृति अकादमी रामगढ़ था बाबू। एकर प्रकाशक बच्छर अर्थात तोरा ज्यादा पूछते तो ज्यादा खोरठा में पूछते बाबू, तो इजरान बच्छर कहाँ ले भागते, खोरठा ले ले भागते, तो अगर ज्यादा ज्यादा घींचते तो खोरठवे शब्द में नहीं घींचते। तो दो चार ऐसे शब्द हैं जो आपको याद रखने होंगे, जैसे कि कजरा सिंदरा दान, इजरान बच्छर। बच्छर हम लोग आप आज भी गांव घरों में सुनते हैं वर्ष को बाबू, या तो आपकी दादी हो नानी हो, ये वर्ष को बच्छर ही बोलते हैं। तो वही बच्छर को हम लोग हिंदी में वर्ष बोलते हैं।
तो ये किताब का जो प्रकाशक था वो खोरठा भाषा साहित्य संस्कृति संस्कृति अकादमी जो था रामगढ़ था। प्रकाशक वर्ष की बात करें 2007 ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ। इस किताब में लेखक के संक्षिप्त जो चीजें लिखे हैं कि क्या-क्या परेशानियां से ये किताब लिखे हैं वो वासुदेव महतो जी लिखे हैं। इसलिए हम लोग कहेंगे कि लेखक के संक्षिप्त परिचय के लिखवैया जो हैं वो वासुदेव महतो हैं। बाबू जब ये किताबा तो पलट में हो तो किताबा जब पलट में तो अगर आगे लिखल रहा तो कि लेखक के संक्षिप्त परिचय लिखा रहेगा कुछ लाइन और नीचे लिखा रहेगा वासुदेव महतो। तो इसे आपको एक लाइन में याद रखना है कि लेखक के संक्षिप्त परिचय के लिखवैया वासुदेव महतो हैं। मंतव्य मने सलाह के लिखवैया जो हैं वो गिरधारी गोस्वामी अखास खुट्टी हैं। इन्होंने यही लिखा है कि सबसे पहले खोरठा में साहित्य लिखने का प्रयास चितरंजन महतो चित्रा जी के द्वारा लिखा गया था। एक बात के जो लिखवैया हैं बाबू वो गोविंद महतो जंगली जी हैं। मैंने कुछ कुछ बातें चितरंजन महतो चित्रा जी के संबंध में लिखे हैं कि बड़ी परेशानी है इनकर जीवन में, और परेशानी में रहते हुए भी ये खोरठा साहित्य के रचना करे ले प्रारंभ कैलथिन। बाबू इसी बात पे आप तय कर सकते हैं कि जिस समय खोरठा में कोई उपन्यास नहीं था उस समय चितरंजन महतो चित्रा जी के द्वारा ही उपन्यास लिखा गया था। और खोरठा में सबसे पहले जो उपन्यास लिखे थे वो चितरंजन महतो चित्रा जी के द्वारा लिखा गया था। उस उपन्यास का नाम था जिंदगी टोह। एक बात के जो लिखवैया हैं वो गोविंद महतो। एक बात का लिखवैया कहने का मतलब यही है कि चितरंजन महतो चित्रा जी के बारे में संक्षिप्त जानकारी दे दिए। किताब की कहानी स्टार्ट होने से पहले, जैसे फिल्म स्टार्ट होने से पहले थोड़ा सा कुछ प्रचार वगैरह नहीं दिया जाता है, माने ये एडिट किए हैं तो ये कोरियोग्राफर ये हैं, ये इस टाइप से कुछ चीज़ें दी जाती है। तो ठीक उसी प्रकार से किताब की कहानी स्टार्ट होने से पहले जो एक संक्षिप्त जानकारी दी जाती है लोगों के द्वारा, कोई उसके बारे में एक बात लिखते हैं, मैंने थोड़ी बहुत संक्षिप्त जानकारी देते हैं। अपन बात के लिखवैया जो है बाबू चितरंजन महतो चित्रा जी अपने खुद में अपने खुद अपने किताब में खुद ही लिखे हैं। वो अपने एक बात के लिखवैया में उन्होंने यही लिखा है कि ये मेरे द्वारा खोरठा साहित्य का प्रारंभ किया जा रहा है, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इसमें मेरा पूरा सहयोग करेंगे, आप मेरा हमें प्यार देंगे, और आपकी अगर हम पे प्यार बनी रहे तो जो हमारे समाज में संस्कृति या तो आप कह सकते हैं राजनीतिक या तो आप कह सकते हैं आर्थिक दृष्टि से जो भी कुरीतियाँ हमारे समाज में हैं उसका हम वर्णन करेंगे और वो हम अपने समाज में लोगों तक पहुंचाएंगे ताकि उन कुरीतियों से लोग उभर पाएँ। ये सारी चीज़ें। और उन्होंने ये भी एक बात लाइन लिखे हुए थे कि आप अगर हमें सहयोग करते हैं तो आप हमें ये भी सलाह देंगे कि जो हम आगे की रचना करेंगे वो किस विषय पे करेंगे, वो लोगों के द्वारा ही ये मत मांगे थे। प्रस्तावना की बात करें तो डॉक्टर ए के झा जी के द्वारा, ये आप शायद आप नहीं देख पा रहे होंगे, ये प्रस्तावना, प्रस्तावना जो लिखा गया डॉक्टर ए के झा जी के द्वारा लिखा गया है। डॉक्टर ए के झा जी वह है बाबू कवि हलथिन डॉक्टर ए के झा जी, जे तोर सिलेबसवा के अनुसार एक किताब लिखले थू खोरठा काठे पायदे खंडी, जे बाबू मौसम वैज्ञानिक हलथिन, बाबू बोकारो के रहवैया हलथिन। उनखर जन्म बछर बाबू उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी हलै। बाबू खोरठा काठे पायदे खंडी जे लिखले थू डॉक्टर ए के झा जी। इनखर बाबू उपनाम हके झारपात, इनखर पूरा नाम हके अजीत कुमार झा और यह हथिन जे छाहिर किताब के प्रस्तावना के लिखवैया हथिन। अब चीजें यहाँ आ जाती है कि बाबू चितरंजन महतो चित्रा इतना मेहनत किए तो उनके उपलब्धियां के बारे में अगर क्वेश्चन पूछ दे तो क्या कहेंगी, मैंने क्या क्या वो अपने जीवन में हासिल किए। तो बाबू उन्होंने पहला कविता भी लिखा खोरठा में, पहला कविता जिस कविता का नाम था समर के उस पार। दूसरा उन्होंने कविता लिखा गीता के गीत, और पहला खोरठा के पहले उपन्यासकार के रूप में जो उभरे वो थे चितरंजन महतो चित्रा जी, जिस उपन्यास का नाम था जिंदगी की टोह, जिंदगी की टोह। ये सारी चीजें चितरंजन महतो चित्रा जी के बारे में आपने प्राप्त कर लिया। आप ये लेखक परिचय के बारे में आपने पढ़ लिया, किताब परिचय, लेखक परिचय बोले तो ये आपने पढ़ लिया। लेखक के बारे में ही सारी जानकारी है, माई के नाम की के, बाप के नाम की के, भाई के नाम की के, कब शादी भेल है, ओकर कन्या के नाम की के, जन्म बछर कहिया भेल है, कुल, कुल को हम लोग कहते हैं गोटे, गोटे भाई बहन, माने कुल जो भाई बहन हलै कितना हलै, शिक्षा कहाँ से प्राप्त करथी, कितना प्राप्त करल थी, कहाँ ले पढ़ल हलथिन। अब हम लोग यहाँ से किताब परिचय के बारे में जानकारी प्राप्त कर लिए कि किताबा जे हले बाबू ओकर प्रकाशक के हले। जैसे आजकल देख रहे हैं कई पब्लिकेशन से बुक आती है, ठीक उसी प्रकार से इतना पब्लिकेशन पहले थोड़े ना था। तो पहले जो पब्लिकेशन अर्थात इसको पर, इसका प्रकाशन कौन किया, तो खोरठा भाषा साहित्य संस्कृति अकादमी रामगढ़ से हुआ। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी होगी। तो यही थी बाबू आज की जानकारी। और आप छाहिर किताब से संबंधित जो किताब परिचय थे या तो जो आपके लेखक परिचय थे वो आपने पूरा पढ़ लिया है और इससे बाहर आपके क्वेश्चन नहीं जाएंगे। ध्यान रहेगा आपका कि इसमें टोटल दस कहानी है। दस कहानी को हम आपको ये सीक्वेंस में अभी लिखा देते हैं ताकि क्वेश्चन ये भी अगर आपसे पूछे कि बताओ हो भाई बात छाहिर किताब के पहिल कहानी के नाम की है के, दूसरका कहानी के नाम की के, तीसरका कहानी के नाम की के, इस रूप में आ तो 10वां कहानी के नाम की क्या है? 10 कहानी है और कहानी को कहानी ही खोरठा में बोला जाता है। 10 कहानी आपको एक सीक्वेंस में याद कर लेना है। यकीन मानिए अगर आप अंदर की चीजों ना पढ़ें तो बहुत बढ़िया है, क्वेश्चन तो छोड़ना ही नहीं है आपको। अगर ना भी पढ़ें जल्दी जल्दी में, क्योंकि आपका सिलेबस आपको लग रहा है कि अब कंप्लीट नहीं होगा, लेकिन आप कंप्लीट अभी भी समय है, 4 महीना आप खोरठा को कम से कम 1.5 महीना में कंप्लीट कर ही सकते हैं। बाकी का समय जो बचेगा आप रिवीजन में लगा सकते हैं। लेकिन ये जो है, कहने का मतलब ये है कि आप रिवीजन आप अपने सिलेबस को कई बार कीजिए, लेकिन उससे ज़्यादा अध्याय से रिवीजन करने से ज़्यादा आपको इन सारे चीज़ों का रिवीजन करना है। या भाई वाह, चितरंजन महतो चित्रा जी के बारे में तो पूरे जानकारी खखोर के हम प्राप्त करिए लेले हैं। किताब परिचय के बारे में भी आपने पढ़ लिया। अब वो किताबा में 10 गो कहानी है चितरंजन महतो चित्रा जी के द्वारा लिखा गया, तो दसों कहानियां के नाम क्या है ये याद रखना आपके लिए जरूरी होगा। काहे कि पूछ देगा बाबू कि पहिलका कहानी का नाम की है हो, दूसरका कहानी का नाम की है, तो दसों याद रहेगा तबे ना आप जवाब दे पाइएगा। तो पहली कहानी का नाम है बाबू छाहिर, और यही पहली कहानी है आपकी। दूसरी कहानी का नाम है बोनेकलोर। बोनेकलोर ये सारा जो है ना कहानी का पूरा वीडियो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, एक के वीडियो मिलेगा। और छाहिर किताब मैंने दसों कहानियां खत्म कर दिया गया है बाबू, 12 घंटा का वीडियो है। अगर आप उस वीडियो को देख लेते हैं तो छाहिर किताब के अंतर्गत 10 कहानी है, दसों खत्म कर पाइएगा आप। हम कैसे जियब और विस्तार से जानकारी आपको वहां दिया गया है, लाइन बाय लाइन चीजें आपको पढ़ाई गई है। हम कैसे जियब तीसरा नंबर कहानी। चौथा नंबर कहानी है बाबू बुबा एगो कहनी कह दे, कहनी कह दे। पांचवा नंबर है गुरु जी चेठा। छठा है समय कटवा तस खेला। सातवां है बाबू सांस्कृतिक झगड़ा। आठवां नंबर है चोर डाकू और लुटेरा। नौवां नंबर है नावा जमींदार, नावा जिम्मेदार। और 10वां है देवता के खाई गेले डाकिन, देवता के खाई गेले डाकिन। तो यही 10 कहानी आपको छाहिर किताब के अंतर्गत देखने को मिलता है। तो चीज़ें हम आपको फिर यही बता देंगे कि बाबू हो सके तो आप कुछ आपके अध्याय छूट जाएं तो छूट जाएं, लेकिन ये आपके नहीं छूटने चाहिए। और अगर आप पूरे भर के मार्क्स उठाना चाहते हैं तो यो पढ़ना है बढ़िया से और सब अध्यायों भी पढ़ना है बढ़िया से, ठीक है। हालांकि बड़ा कन्फ्यूजन लोगों में ये बना रहता है पद भाग में, जब आखिरी किताब आदमी पढ़ता है, जब खोरठा काठे का khortha काठे पायदे खंडी किताब पढ़ता है। ये सारे किताब तो हम आपको बताएंगे कुछ किताब को पढ़ना कैसे है, क्या नहीं पढ़ना है, अगर नहीं सक पा रहे हैं तो क्या नहीं पढ़ना है वो भी बताएंगे बाबू। ऐसे में अगर आप पूरा कोर्स कंप्लीट करना चाहते हैं, फुल कोर्स, तो the unique classes के ऑफिशियल वेबसाइट ऐप पे आपको पूरा कोर्स भी मिल जाएगा। आप दिए गए नंबर पे कॉल कर देंगे 9771080302 पे। सिर्फ भाई वह तोरा हम the unique classes ही है जो रिचार्ज के पैसा के बराबर ही आपको khortha का पूरा तैयारी करवाता है। जैसे जिसमें जिसमें ज़्यादा नंबर आएगा, झारखंड जीके में भी नंबर ज़्यादा उठा सकते हैं तो हम पढ़ाएंगे उसको, और पढ़ाए हैं ज्योग्राफी और वहाँ पॉलिटी खत्म हो गई है उसका बाबू 699 रुपया झारखंड जीके के लिए है। पूरा CGL का khortha 599 रुपये में है। कोई भाई हिंदी लेना चाहते हैं तो हिंदियों ले सकते हैं, उसको हम ही पढ़ा रहे हैं 499 रुपये में। खोरठवा लेंगे, खोरठवा का क्षेत्र में अगर आपका घर द्वार होगा तो, तो 599 रुपया में दिए गए नंबर पे कॉल करेंगे और ये सीरीज लगातार कंटिन्यू चलती रहेगी। अभी हम आपको पढ़ाएं छाही किताब के बारे में ना, इम्पोर्टेंट फैक्ट दिए, और हम आपको बताएंगे सोंध माटी किताब के बारे में इम्पोर्टेंट फैक्ट, उनकी किताब के लिखवैया के बारे में और किताब परिचय के बारे में। तो यही थी बाबू आज की जानकारी। तो ठीक है हो छुआ लोग, इन बाबू मिलो ही है बाद में हो कोनो दोसर वीडियो में, तब तक रखे अपन ध्यान। जय हिंद।